बोलिए सदगुरुदेव की साहब।
जय।
बिन रसरी सकल जग बंधिया, कौतुक है। अब यहाँ साहब क्या कह रहे हैं, बिन रसरी सकल जग बंधिया। रस्सी के बिना कैसे बंधे हुए? बंधे हैं। आप मोटे तौर पर दुनिया में देखें, लोगों के पास स्मार्टफोन है, कुछ सैटेलाइट से कनेक्टेड है, लेकिन चाबी है मैन एजेंसी के पास, जब भी चाहे वो उसको स्टॉप कर सकते हैं। इस तरह ये काया, ये काया है समरत केरी काया की गत का नहरी, इसमें बड़े रहस्य भरे पड़े। अब यहाँ साहब उन बंधनों के विषय में अच्छा विश्लेषण दे रहे हैं। कह रहे हैं बिन रसरी सकल जग बंधिया, बिन रसरी सकल जग बंधिया। हाँ, रस्सी के बिना पूरी दुनिया बंधी है। सिद्धांत रूप से हम सब ये स्वीकार भी करते हैं कि हम बंधे हैं। कौतुक, कोई मुक्त होने का जतन भी नहीं कर रहा है, अगर कर भी रहा है तो बड़े गलत तरीके से कर रहा है। पार लगन को हर कोई चाहे, बिन सदगुरु कोई था ना पाए। इस संसार सागर से पार होना सब चाहते हैं, पर बिन सदगुरु कोई था ना पाए। क्या क्या बंधन है, बड़े अजीब बंधन है। बंधनों को थोड़ा सोचना है। रोग की निवृत्ति के लिए चार बातें जानना बहुत जरूरी है। रोग, उसका कारण, उसका उपाय, तब उसकी निवृत्ति। और इस सिद्धांत को डॉक्टर लोग अच्छे तरीके से मान भी रहे हैं, वो अच्छे तरीके से इस पर, इसका अनुकरण करते हैं। हर हालत में सबसे पहले वो ये जानने की कोशिश करते हैं रोग क्या है, हर हालत में, और कारण क्या है, जेनेटिक तो नहीं है, क्योंकि वंश का आप पर, हम सब पर बड़ा प्रभाव पड़ता है। हमारा शरीर ही उनके द्वारा बनी है, बना है। भाई आपने अगर मक्की बोई तो चावल तो होने नहीं है। जसो करवा तस निकले टोटी। टंकी में आपने पानी भरा तो दूध की उम्मीद नहीं कर सकते हैं। इसी प्रकार से मनुष्य में उसके पैतृक गुण बहुत आ जाते हैं, क्योंकि ये शरीर उनके रजबीरज से बना, उनके ब्लड से बना है। कभी कभी आप देखते हैं भाइयों की बड़ी शक्ल मिलती है, आवाज़ भी मिलती है आपस में। रहस्य है ये। इसलिए कुछ तो वृत्तियों के कारण से ऐसा होता है। हमें ये जानना होगा कि हमें बांधने वाला कौन है, हम बंधे कैसे हैं, बंधन का कारण क्या है, बंधन का कारक क्या है। जैसे रोग की निवृत्ति के लिए चार बातें जानना ज़रूरी है, इस तरह हमें ये जानना ज़रूरी होगा बंधन क्या है, बंधन कैसा है, बांधा किसने है, हम छूटे कैसे। थोड़ा सा अगर हम इस पर चिंतन करें तो हम ये चीज़ जानते हैं कि मन माया में बंधे हैं, लेकिन न तो हम माया से हम छुटकारा नहीं चाह रहे क्या? हाँ, चाहता है मनुष्य। भवदरिया है अगम अपारा, तामे बूढ़ गयो संसारा। पार लगन को हर कोई चाहे, हर कोई चाहता है पार हो जाऊँ। पार लगन को हर कोई चाहे, बिन सदगुरु कोई था ना पाए। थोड़ा देखते हैं क्या बंधन है मन के, बहुत तगड़े बंधन है। इनको आप हल्के में मत लो। ये इस पूरी काया पर, आप पर पूरा मन का अधिकार है। मन करता या देह समाना। शरीर की बनावट बड़ी विकट है। ये काया है समरत केरी, ये काया है समरत केरी, काया की गत काहो नहरी। ये काया है समरत केरी, काया की गत काहो नहरी। शिव गोरख सो पच पच हारे, इस काया का भेद न पाए। बड़ी इसमें इतनी सीक्रेसी है काया में, पूरा उम्र मनुष्य शरीर में रहता है लेकिन इसको समझ नहीं पाता है।
जैसे स्वप्न देखने वाला सपने में सब चीज़ों को तो देखता है, समझता भी है, अपने को नहीं देख पाता है। इसी तरह मनुष्य इस संसार में जागृत अवस्था में भी जितनी चीज़ें देख रहा है, वो बाहरी संसार को देख रहा है, खुद को नहीं देख पा रहा है। पलट वजूद में अजब विश्राम है, होए मौजूद तब खबर पाए। इसलिए हमें जानना बड़ा ज़रूरी होगा अपने बंधनों को। पराधीन सुख सपने नहीं, जो बंधन में कभी सुखी नहीं हो सकता, वो बंधा है। इस तरह आत्मा बंधी है, हम सबको पता भी है, सिद्धांत रूप से हम सब स्वीकार भी कर रहे हैं कि आत्मा मन माया में बंधी है। न तो हम माया की तरफ जाना चाह रहे हैं, न तो मन की तरफ जाना चाहते हैं। आपको ध्यान होगा, थोड़े दिन पहले मैंने इन बंधनों का विश्लेषण दिया था कि कैसे कैसे जीव बंधा है, आत्मा कैसे बंधी है। कुछ तो मुक्ति का जतन कर लो भाई, थोड़ा बहुत तो मोक्ष के लिए कोशिश करनी होगी ना। आदमी को उस दिशा में जाने नहीं दे रही कोई ताकत, बड़ी विडंबना है। अब साहब क्या करें, कायागढ़ खोज मेरे भाई, कायागढ़ खोज मेरे भाई, तेरी काल अवध टर जाई, यानी काल से बच जाओगे। भर्म कोट चाहो और फिराए माया ख्याल बनाई। आप देखो आजकल जीवन यापन बहुत जटिल हो गया है। दो कारण से आदमी अवसाद में ज़्यादा आ रहा है। मेरे पास नित्य करीब एक हज़ार आदमी पहुंचते हैं, अधिकतर वो अपनी समस्याएं बोलते हैं। उसमें डिप्रेशन में बहुत लोग हैं, चाहे मेल है फीमेल है, बहुत ज़्यादा है।
डिप्रेशन एक नेगेटिव सोच है। जब उनकी आवश्यकताएँ पूर्ण नहीं हो पा रही है तो वो बिल्कुल भी नकारात्मक सोच की तरफ़ चले जाते हैं। ये प्रॉब्लम्स आ रही है। तो दरअसल ये जीव साहब कह रहे हैं, बिन रसरी सकल जग बंदिया। जो भी चाहता है, वो काल इस मनुष्य से सब काम कराता है। सूत्र कैसे है इसके? बड़ी बारीकी है इसमें। मन को कोई देख न पाए और इस मन को कोई देख नहीं पा रहा है। मन को समझ नहीं पा रहा है कोई। मन है स्वरूपी देव निरंजन तोय राख भरमाई। एक बात साफ़ साफ़ आ रही है अभी। हमें मन ने भ्रमित किया है। कौन सा मन? निज मन, आपके अंदर रहने वाला मन। मन के अंग पर बड़ी व्याख्या है। गण गंधर्व ऋषि मुनि और देवा, सब मिलकर मन ही की सेवा। पीर पैगंबर कुतुब ओलिया, मन है निरंजन सबको दलिया। सिद्ध साधक और जोगी जती, मन को जान न पाए रथी। बड़ी सीक्रेसी है। अब आप इस पर थोड़ा चिंतन करना। ये कैसा मन है? क्या चीज़ मन है? मन कहाँ है? मन क्या कर रहा है? कहे निरंजन कौनी वाणी। मन कौन सी भाषा बोल रहा है? मन को कोई देख न पाए, नाना नाच न चाहे। आइए हम देखते हैं, हमारे शरीर का संचालन कैसे हो रहा है। हमारे शरीर का संचालन और बनावट बड़ी विकृत है। इंसान पूरा जीवन रहकर अपने मन को नहीं समझ पाता है। मन को कोई कोई बड़ला जानता है। मन ही स्वरूप ही देव निरंजन तो राख बरमाई। देखते हैं। पहली बात तो यह है कि यह काया एक खोखा है, एक गाड़ी है, इसको कोई चला रहा है। ये तन मन के कहने पर चलता है। आप एक चीज़ देख रहे हैं, आजकल ड्रोन का प्रचलन बहुत है। आकाश में ड्रोन चलता है, ड्रोन खुद नहीं चल रहा है।
ड्रोन खुद नहीं चल रहा है। ड्रोन का कोई प्रयोगशाला में बैठकर संचालन करता है। ड्रोन के अंदर बैटरी है। ड्रोन की कैपेसिटी है, हर ड्रोन की अलग अलग और उसको संचालित करने वाला कहीं प्रयोगशाला में बहुत दूर बैठा हुआ है। वो दिखाई नहीं दे रहा है। इस तरह ये पूरी काया मन के कहने से चलती है और मन बेहद खतरनाक चीज़ है। मन ही आहे काल कराला, जीव नचाए करे बेहाला। लेकिन उस ड्रोन को चलाने वाले जो ऑपरेट कर रहे हैं, कहीं से भी उनका पता नहीं चल रहा है। जब चाहे मोड़ लेते हैं, जब चाहे, आजकल तो विरोधी कुछ आतंकवाद फैलाने वाले ड्रोन से ही हथियार फेंक रहे हैं। ये गंभीर समस्या हो गई है। ड्रोन को चलाने वाले का कोई अता पता नहीं है कहाँ बैठा है। ड्रोन काम कर रहा है। बस ये बॉडी एक ड्रोन है। इसलिए वैज्ञानिक लोग रोबोट वगैरह बना रहे हैं। इसका मतलब है वैज्ञानिक लोग इतना जान रहे हैं कि इस तन को चलाने वाली एक ताकत सीक्रेट बैठी है। अभी कुछ दिन पहले मैंने न्यूज़ चैनल में देखा, अमेरिका भयभीत हुआ, चाइना रोबोट सैनिक बना रहा है। वो इतने शक्तिशाली है कि पचास सैनिक भी उसके बरोबर काम नहीं कर सकते। आप देखा कैसा मनुष्य की खोपड़ी है। इस तरह रोबोट को संचालित करने वाला सेफ़ बैठा हुआ है। मन भी इस तरह बड़ा सेफ़ बैठा हुआ है। अगर मन समझ में आए, मन जानिया, मन मानिया तो प्रभु जानिया। मन को कोई देख नहीं पा रहा है, उसका प्लेस इतना सीक्रेट है, जैसे ड्रोन को उड़ाने वाला बहुत सीक्रेट प्लेस पर बैठा है, उसका कोई बाल बांका नहीं कर सकता है। इस तरह मन यही रहस्य है। अगर कहा अज्ञान, तो आप सोचिए अज्ञान क्या है।
न जानना ही अज्ञान है। इसलिए आत्मज्ञान से बड़ा कोई ज्ञान नहीं है। एक आत्मा को जानने के बाद पूरा मामला साफ़ हो जाता है। कबीर एक को जानिया तो जाना सब जान, कबीर एक न जानिया तो सब जाना जाना जान। इस तरह मन बड़ी सीक्रेट जगह पर बैठा है। वहाँ से तरंगे दे रहा है। कौतुक ये है कि ड्रोन को चलाने वाला जो संदेश दे रहा है, कोई संदेश दिख नहीं रहा है। प्रथम मोटी दृष्टि से तो देखकर यूँ ही लगेगा पूरा काम ही रोबोट खुद कर रहा है, नहीं कर रहा है। वो खुद नहीं कर रहा है। उसके पीछे उसको संचालित करने वाली शक्ति अदृश्य में बैठी है। हमें देखना होगा इस काया में मन क्या, कहाँ रहता है और मन की भाषा क्या है। कहे निरंजन कौन वाणी। कारण यह है, अगर मन समझ में आए तो फिर दुनिया खत्म है। मन इतनी बारीकी से इंसान के अंदर है कि करोड़ों में क्या, लाखों में क्या, करोड़ों में कोई एक। अब साहब कह रहा है, मन चीने कोई बड़ला भेदी, मन को दुनिया नहीं समझ पा रही है। इतना बड़ा कलाकार है, जो भी चाहे इंसान से करा लेता है। जैसे बाजीगर बंदर से जो भी चाहे काम कराता है, अनचाहे काम कराता है बंदर से। मैंने एक उदाहरण दिया था, वो उसको बड़ा दुख देता है। एक बार एक मदारी आया, मदारी पहले डमरू क्यों बजाता है? एक सिग्नल देता है, डमरू बजाया इसका मतलब है कुछ हो रहा है, लोग इकट्ठे हो जाते हैं डमरू से। वो बंदर का खेल दिखा रहा था। बंदर को उसने शर्ट पहनाई हुई थी, टोपी पहनाई हुई थी, जंजीर बंधी हुई थी साथ में, जंजीर उसने हाथ में रखी हुई थी ताकि ये भाग ना जाए। अब क्या दिखाना था? ससुराल में जा रहा है बंदर, एक मूढ़ा उस पर बंदर बंदर बैठ, सबको देख रहा था। बंदर हैबिचुअल हो चुका था वो नाटक दिखाते दिखाते। उसके बाद पंद्रह, दस पंद्रह फीट पर एक मूढ़ा और रखा था, वहाँ उसने पहुँचना था, कहना था ससुराल में आ गया। उस दिन बंदर का मूड नहीं था कुछ खेल दिखाने का। मूड की बात होती है, कभी कभी आपका भी नहीं होता है। बंदर को इंसान की तरह दो पांव पर चलकर यूँ जाना था।
बाजीगर ने बंदर को कहा, ससुराल जाओ। वो समझते हैं। वो वैसे ही गया जैसे बंदर जाता है। बंदर के हाथ में एक लाठी थी और एक गठरी थी। पुराने ज़माने में पेटी का भी सिस्टम नहीं था, बैग का सिस्टम था ही नहीं। कोई कहीं जाता था, गठरी बांधता था, लाठी के अंदर, मान लो एक गठरी बांधी, अपना सूट रखा एक हाथ, ऐसे लाठी डालता था और गठरी पीछे और लाठी कंधे पर आगे हाथ से पकड़ देता था। ऐसे ही बहुत पुरानी बात है ये, साठ पैंसठ साल पुरानी बात बता रहा हूँ। तो बंदर उस दिन कुछ भी करने के मूड में नहीं था, यहाँ तो वो थक गया था, परेशान तो उसे होना ही था। वो गठरी को यूँ पकड़ा, डंडे को, और जैसे बंदर चलते हैं छलांग लगाकर मूड़े पर बैठ गया। अब ऐसा करने से बाजीगर का काम नहीं चलेगा। यहाँ ये बताना चाहता हूँ, काम क्रोध लोभ मोह अहंकार के बिना मन की ताकत नहीं है। मन का पंजा है, इस पंजे से जैसे शेर अपना शिकार करता है, मन का ये पंजा है, काम क्रोध लोभ मोह अहंकार। जैसे बाजीगर ने जंजीर से बंदर को बांधा था, इस तरह मन ने काम क्रोध लोभ मोह अहंकार में इंसान को बांधा है। ये बहुत बड़े मत्सर इस काया के अंदर रहते हैं। तो अब वो चिढ़ गया बाजीगर, क्योंकि बंदर तो सबने देखा, यहाँ देखना था बंदर का खेल। बाजीगर चिढ़ गया, खींचा उसको, झटके के साथ में जंजीर खींची। उसके साथ हाथ में एक सोटी भी थी, उसने एक दो सोटी भी उसको जड़ी। चे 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 करता हुआ वो बेचारा विवश था। दोबारा बोला, दोबारा भी बंदर ने वैसे ही किया। अब बाजीगर का गुस्सा और बढ़ गया, उसका पूरा खेला बिगड़ रहा था। ऐसे ही इंसान को मन भी परेशान करता है। जब आप मन का नहीं करो, विवश करके कराता है। उदाहरण के लिए मन ने ये प्लान किया सिनेमा देखने जाना है, चाहे पैसे नहीं है, टाइम नहीं है, आपको परेशान करता है, एंड में आपको वहाँ जाना पड़ता है। फिर उसको पीटा। तीसरी बार जब गया, बेमन से उसने काम किया, दो कदम पैदल चला, फिर छलांग लगा के बैठ गया। बाजीगर ने जाना, आगे कुछ काम नहीं होना, बैठ गया। अब वो कहा ससुराल में पहुँच गया, अब बीड़ी पीना है। पुराने जमाने में बीड़ी हुक्का कॉमन था, अच्छा हुआ इस पर बैन लगा दिया गया, नहीं तो 95% आदमी बीड़ी पीते थे।
अब बीड़ी सुलगा कर बाजीगर ने बंदर को दी कि ससुराल पहुँच चुका है, अब ये बीड़ी पिएगा। बंदर का तो मिजाज ही अलग था, बीड़ी दी बाजीगर ने, बंदर ने बीड़ी उठाकर दे मारी ज़मीन में, नहीं पिया। अंतोगत्वा उसको बीड़ी भी पीनी पड़ी। जो जो बाजीगर चाहता था वो सब काम बंदर से कराता था, क्योंकि बंधा था। मैंने बैठते ही एक बात कही, बिन रसरी सकल जग बंदिया। मैंने आपको तोते का भी एग्जाम्पल दिया। ये आत्मा काया नहीं छोड़नी चाहती है, क्योंकि मेरा मेरा मोह है, काम है, इंद्रियाँ जगत के पदार्थों में आनंद ढूंढती है। वाह, वैसा ही है। चाँद के छिपने के बाद चकोर अंगारों को खाता है, इस यही चाँद है, और अपनी चोंच गवा देता है। इस तरह मन इंसान से जो काम चाहता है कराता है। साहब ने मन पर इतने शब्द कहे हैं, तेरा बेरी कोई नहीं, तेरा बेरी मन। अब देखिए मन है कहाँ, क्या कर रहा है। साहब ने ये पते दिए पूरे। सुषुम्ना में मन का वास है। मन क्यों नहीं दिख रहा है, उसकी वजह सुनो। घोर अंधकार में आदमी का विजन ज़ीरो हो जाता है। अंधकार में बैठा हुआ आदमी नहीं दिखेगा आपको, जब घोर अंधकार है। मैंने घोर अंधकार का भी प्रसंग कई बार उठाया है। इसलिए हमारे शरीर में पाँच तत्व हैं, पाँचों तत्व का पॉइंट है। पृथ्वी तत्व गुदा स्थान पर है, रंग पीला है। जल तत्व पीड़ू पर है, यूरिन ग्लेडर के साथ, इसलिए वो जगह हमेशा ठंडी रहेगी। वहीं से पूरी बॉडी को वो पूर्ति कर रहा है जल। आपने सुना होगा पानी की कमी हो गई कुछ लोगों को तो बड़ी दिक्कत आती है, वो वहाँ से पूरी बॉडी को पानी पहुंचाता है और रंग उसका सफेद है। नाभि में वायु तत्व है, इसलिए गैस पेट में ही बनेगी। तो गैस क्यों बनती है, शायद डॉक्टर इस तक पूरा नहीं पहुंच पाएँगे, पर वो कहते हैं क्योंकि जो हम सांस लेते हैं नाभि में पहुंचती है। वो सांस नाभि चक्र में एक सिस्टम है, वहाँ उसको दस वायुओं में कन्वर्ट करते हैं। जैसे कुम्हार मिट्टी मिल जाए ना तो सुराही घड़ा वगैरह बनाता है, तो यहाँ वायु दस वायु बनती है वहाँ, एक ही जो प्राण लिए, खास प्राण है। इससे अपान, समान, उदान, प्राण, सर्वतन व्यान, देवदत्त, किरकिल, नाग, धनंजय, सबल, ये दस वायु नाभि में बन रही है। रावण ही नहीं, किसी की भी नाभि फट जाएगी, वो मर जाएगा। तो यहाँ कभी कभी अवरोध हो जाता है वायुओं को। जब ज़्यादा रश होती है ना तो आप देखना भीड़ में धक्का मुक्की शुरू हो जाती है। गैस इसलिए बनती है और कभी कभी गरिष्ठ खाने से भी बनती है। अशुद्ध वायु लेने से भी गैस बनती है। तो उसका रंग हरा है और अग्नि तत्व मुख में है। यहाँ उसका केंद्र है। इसलिए डॉक्टर आपकी बॉडी का टेम्परेचर जानने के लिए सीधा वो वहीं पहुँचता है, मुख में। और रंग लाल है और आकाश तत्व सुषुम्ना में है। उसी रंग काला है, उसी में मन बैठा है, अंधकार है वो, घोर अंधेरा। शून्य महल में घोर अंधेरा करो नाम उजियारा। शून्य महल में घोर अंधकार है। इसलिए वहाँ पर मन शून्य में बैठा है। वहाँ से तरंगे कैसे भेजता है, मैं बताता हूँ। एक तार पर आप देखते हैं बिजली का संचालन हो रहा है। इस तरह वहीं से स्पिनल कॉर्ड से ये बाजुओं को, हाथों को, सबको संदेश भेजता है। बड़ा क्रिटिकल और बड़ा सीक्रेट इस काया का जंजाल है। तभी तो साहब कह रहे हैं, शिव गोरख सो पच पछारे, इस काया का भेद न पाए। कबीर काया अथा है, कोई बड़ला जाने भेद। यहाँ से संदेश भेजता है। पुराने ज़माने में टेलीफोन होते थे, आजकल टेलीफोनों का प्रचलन बहुत शून्य हो गया है। वो तरंगें वायर पर चल करके फ़ोन की वायर पर आपके कान तक आती थी। आपके माइक में, आपके फ़ोन में सिस्टम था, वहीं से डिकोड होकर के आवाज़ निकलती थी। इसी प्रकार से वहाँ बैठ करके मन करता या देह समाना संदेश देता रहता है और पूरी बॉडी उसके संदेश को फॉलो करती है। आत्मा क्या करे? आत्मा ने भी अपने को शरीर मान लिया, मन मान लिया, रहस्य यही है। जैसे पर्दे के पीछे बैठकर मदारी नट कठपुतली को नचाता है, इस तरह ये मन शून्य में बैठ करके नचा रहा है। मन को कोई देख ना पाए, नाना नाच नचाए। इतने बड़े गंभीर विषय को कोई उठा ही नहीं रहा है। तेरा बैरी कोई नहीं, तेरा बैरी मन। और ये बॉडी बाध्य है। मैं एक बात बोलता हूँ, पुलिस किसी की भी नहीं है।
पुलिस किसी की भी नहीं है, पुलिस शासक की है। आज एक पार्टी है, वो पार्टी अगर पुलिस को ऑर्डर देगी ये जाकर लाठी चार्ज करो, करेगी। कल वो पार्टी चली गई, दूसरी आई, उसके कार्यकर्ता करेंगे, वही पुलिस उसको भी कूटेगी। <laughs> क्योंकि पुलिस किसी की नहीं है, वो शासक की है। इसी तरह ये जो बॉडी है ये मन की है। जो जो मन कहेगा ये बॉडी उसको मानेगी। तो आपको किसको सीधा करना है? मन को सीधा करना है। मन चीने कोई विरला भेदी, और मन के कहा है तन चले ताको सर पर जाए। बड़ी सीक्रेसी है इसके अंदर, बहुत बारीकी से वो तरंग इतना छिपकर बैठा है, यही रहस्य है ये। मैंने एक शब्द कई बार बोला है, अज्ञान ही संसार की आत्मा है। अज्ञान ही संसार की आत्मा है। इसलिए अज्ञान की उत्पत्ति अंधकार से होती है, अंधकार की उत्पत्ति आकाश तत्व से। इसलिए वैज्ञानिक भी कहते हैं the black matter is the base of the creation, but scientist know don't know where from the black matter is create, कहाँ से पैदा हुआ, ये बहुत रहस्य है। वो भी पांच तत्वों की खोज कर रहे हैं, काफ़ी अच्छी खोज कर रहे हैं। वो साधक के वे पर वो भी चल रहे हैं, पर नहीं पहुंच पाएंगे। जय खोजत ब्रह्मा थके, सृष्टिकर्ता ब्रह्मा भी थक जाता मन को समझने। कहे कबीर सो पाइए कर सतगुरु की सेवा। इसका मतलब यह है, इतना सीक्रेस, इतनी सीक्रेसी है कि मन को कोई देख नहीं पाता है। अगर मन, मन मानिया, मन जानिया तो बस प्रभु जानिया। मन ही के हारे हारे मन पर जीते जीत, पार ब्रह्म को पाइए मन ही के प्रतीत। इसलिए साहब कह रहे मन को कोई देख ना पाए, नाना नाच न चाहे। बड़ा उसी नब्ज को पकड़ा जहां पर प्रॉब्लम थी। साहब ने मन पर इतने शब्द बोले, मन के अंग पर बड़ी साखियां बोली। मन से हर आदमी बेखबर है। साथ में ये भी कह रहे हैं मन मुरीद संसार है, गुरु मुरीद कोई एक। मन को कोई खोज न पाए, नाना नाच नचाए। इस तरह से वो वहां से ये पूरे, अब पूरी बॉडी के संचालन के लिए ऊर्जा कौन दे रहा है? समस्या तो यही है, ऊर्जा आत्मा दे रही है। ऊर्जा का स्रोत क्या है शरीर का? श्वास, प्राण, और प्राणों का आवर्तन परावर्तन और संचालन आत्मदेव कर रहा है। इसलिए साहब ने एक शब्द में समेट दिया पूरा सब कुछ। आप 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 ही बंद लो। ये आत्मा अपनी शक्ति से खुद बंधी है। फिर यहाँ ये कह रहे हैं जब आप मन को समझ पाते हैं, मन पर कुछ जान जाते हैं, फिर क्या होता है पता है? मन पर जो असवार है ऐसा बड़ा कोई। लोग कह रहे हैं मन को निर्मल करो, नहीं होगा।
मन निर्मल नहीं होगा। आग की वृत्ति है ऊष्मा, चंदन शीतल है, लेकिन आग में आप चंदन को डालेंगे ना तो वो भी गर्मी देगा। मन इतनी बुरी चीज है। मन ही आए काल कराला, जीव नचाए करे बेहाला। और शेर की ताकत बन जाए, इस मन की ताकत काम क्रोध लोभ मोह है और माया है। वाह, संतो तन खोजे मन पाया, तन ही मन है इंद्री मन है, ये सब मन ही मन है। जीवड़ा तू तो सबल था, जीवड़ा तू तो सबल था, अटपट तेरी चाल, रंग कुरंग ते रंग लिया, अब क्यों फिरत बेहाल। जिस समय एक शब्द और सर, सर्वमान्य सर्वकालिक, गुरु के बिना ज्ञान नहीं हो सकता। वो क्या रहस्य है? ज्ञान पोथियाँ पढ़ के नहीं मिलेगा। पोथी पढ़ पढ़ जगमुआ, पंडित भया न कोई, ढाई अक्षर प्रेम के पढ़े सो पंडित होए। मैं किसी की निंदा नहीं कर रहा हूं, जो वास्तविकता है। तो वो जब दिव्य प्रकाश का सृजन गुरु करता है हृदय में, उसके पास पारस सुरत संत के पास आ, तब मन दिखाई देगा। मन छीने कोई वर्णा भेदी, जब दिखाई देगा आपका एक मित्र है, आपको ब्लैकमेलिंग कर रहा है और आप उससे बड़ा प्रेम कर रहे हैं, आपसे ठगी कर रहा है और आपको मारना चाहता है, लेकिन जैसे आपको भेद पता चले तो इसका अभिप्राय यह है, फिर उससे सतर्क हो जाते हैं। मन पर जो असवार है ऐसा बड़ा कोई। उसके बाद फिर क्या हो जाता है, फिर मन का कुछ नहीं चलता है, फिर आत्मदेव चैतन्य हो जाता है और उसका कहना नहीं मानता है। मन जाता है तो जान दे, गह के राग शरीर उतरा पड़ा कमान से क्या कर सकता तीर। शरीर की ऊर्जा आत्मा है, इसलिए मन पंगु है। मन पर इसलिए वो हृदय प्रकाशित हो जाता है, ये तरंगों का आवर्तन परावर्तन पूरा समझ में आने लगता है। मैंने एक उदाहरण और दिया था, इराक और कुवैत का युद्ध हुआ था। इसमें दो देशों के अपने हित थे। इराक से हित थे रसिया के, कुवैत से हित थे अमेरिका के। कुवैत में बहुत ज़्यादा फ्यूल है। सद्दाम हुसैन कह रहा था कि अमेरिका का हम बुरा हाल कर देंगे, और 48 घंटे के अंदर सब सरेंडर हो गया। अमेरिका ने पहले क्या काम किया, उनका कम्युनिकेशन सिस्टम सीज कर दिया, यानी फ़ोन पड़ा होगा लेकिन वो तरंगे नहीं जा पाएगी, वाह, वहाँ सीज कर दिया। इस प्रकार से गुरु जब नाम देता है, मन पर विजय प्राप्त हो जाती है। मन पर जो असवार है, ऐसा बड़ला कोई, तब मन के कहे तन चले ताको सरबस जाए, फिर साधक नहीं। इसलिए वो बदल जाता है, उसमें ऊर्जा आ जाती है, वो जान जाता है कि बंधन का कारक और कारण मेरा मन है, तेरा बैरी कोई नहीं। अब वो क्या है, आपको पता चल गया आपका मित्र आपका प्राण लेना चाहता है, आपका धन लेना चाहता है, आपका उससे मोह भंग हो जाता है, आप उससे सतर्क रहते हैं। इसी प्रकार से एक दिव्य ज्ञान गुरु हृदय में प्रकाश करता है, प्रकाशित, उसको कहते हैं नामदान की क्रिया। वो उसको नामदान की संज्ञा दी, तो जब वो आपके अंदर स्थापित कर लिया, अब मन की पूरी तरंगें आप डाइवर्ट कर सकते हैं, मन पर नियंत्रण कर सकते हैं, आपके अंदर इतनी ताकत है। तो बंधु, आज मैंने आपसे मन पर बातचीत की है, बंधन पर बातचीत की है। इसको हल्के में न लो, ये बहुत ज़रूरी है। अगर पराधीन सुख सपने हैं नहीं, जब तक आप मन के अधीन हैं वो आपको भ्रमित करेगा, इसलिए बाहर निकलना है। मैं आपको कुछ सूचना देना चाहता हूँ। किसी कारणवश सब चीज़ें मेरी रेडी थी, मैं जयपुर का प्रोग्राम कैंसिल करना पड़ा सत्ताईस तारीख का। इसी तरह मैंने इंदौर के लिए भी प्रोग्राम बोला था और पचोर का भी, वो भी मुझे कैंसिल करना पड़ा। और भोपाल का मैंने प्रोग्राम दिया था तीस तारीख का, वो भी मुझे कैंसिल करना पड़ा। और कुछ ऐसे प्रोग्राम मुझे कैंसिल करने पड़े, मैं क्षमा चाहता हूँ, कारण बन गया। पर हरिद्वार का प्रोग्राम हमने रखा है। इस तरह मैं अवसर देख करके और प्रोग्राम बीच में, अभी टाइम है, सत्ताईस को कहाँ प्रोग्राम देना है बाद में आपको सूचित कर दूंगा। लाइव प्रोग्राम से एक लाभ है कि मेरा ये संदेश उसी समय पहुंच जाता है सब तक। तो मैं पुनः क्षमा चाहूँगा, जयपुर का प्रोग्राम सत्ताईस का अभी हमने पासपोन कर दिया। इस तरह इंदौर का और पचोर का प्रोग्राम भी हम हमें किसी कारण से कैंसिल करना पड़ा। इसकी वजह यह थी कि एक रेजिंग डे था किसी बटालियन का खास, तो भोपाल आश्रम में उनको हमें एकोमोडेट करना था। तो आश्रम में वैसे ही दूर से बहुत लोग आते थे। तो हमने सोचा वहाँ मेहमान कुछ आ जाएँगे उनके तो कंस्ट्रक्शन हो जाएगी वहाँ पर थोड़ी भीड़ भाड़ हो जाएगी। तो उनके प्रोग्राम में हम व्याधान नहीं डाल रहे, हम अपना प्रोग्राम थोड़ा आगे बढ़ा रहे हैं, देख लेंगे। क्षमा चाहता हूँ, कल फिर मैं आज आज मेरे तीन प्रोग्राम है। अभी मैं थोड़ी देर में जाऊँगा पहले सहसवा आश्रम में प्रोग्राम, उसके बाद पठानकोट में प्रोग्राम है मेरा आश्रम में, और फिर सांबा में कुछ और भी प्रोग्राम थे, वो भी मैं एक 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 दिन में चार चार पाँच पाँच प्रोग्राम देता हूँ। कल पुनः मैं हाजिर हो जाऊँगा। SahibBandgi.